नमस्कार दोस्तों, NTV motivation YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Chanakya Niti की एक और वीडियो आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं। Chanakya Niti को पूरी तरह और बेहतर ढंग से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि आचार्य Chanakya कहते हैं, अधूरा ज्ञान हमेशा घातक होता है। दोस्तों, ऐसे लोगों के लिए स्वर्ग के बराबर होता है धरती पर जीवन। कौन से लोग, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, महान राजनीतिज्ञ और कूटनीतिज्ञ आचार्य Chanakya ने जीवन दर्शन के बारे में बहुत सी नीतियां बताई हैं। उनकी इन नीतियों से इंसान को अपने जीवन से खुश और सुखी रहने के मंत्र मिलते हैं। आचार्य Chanakya ने सुखी व्यक्ति को लेकर कुछ बातें बताई हैं, जिससे पता चलता है कि वो व्यक्ति अपने जीवन में कितना सुखी है। आचार्य Chanakya कहते हैं, अगर किसी इंसान के पास ये तीन चीजें होती हैं तो उसके लिए धरती स्वर्ग के समान होती है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इन्हीं चीजों के बारे में जरा विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, आचार्य Chanakya कहते हैं, अगर आपकी संतान आपका हमेशा आदर करती हो, आज्ञाकारी हो, तो इससे बड़ा जीवन का कोई सुख नहीं होता, क्योंकि ऐसी संतान हमेशा ही अपने माता-पिता का ध्यान रखती है और उन्हें बुढ़ापे में कष्ट नहीं होने देती। Chanakya जी कहते हैं, जिनकी संतान अपने माँ-बाप की आज्ञा का पालन करती हो, उन्हें मरने के बाद स्वर्ग की कामना नहीं करनी चाहिए, उनके लिए धरती ही स्वर्ग के समान होती है। आचार्य Chanakya आगे कहते हैं, व्यक्ति के सुखी रहने की वजह में उनकी पत्नी की अहम भूमिका होती है। अगर वो इंसान अपनी शादीशुदा जिंदगी से सुखी है तो वो अपने कैरियर में कामयाबी की नई सीढ़ियां चढ़ सकता है। Chanakya कहते हैं, यदि किसी व्यक्ति को अपने अनुरूप व्यवहार करने वाली पत्नी मिल जाती है तो उस व्यक्ति के लिए धरती पर ही स्वर्ग समान अनुभूति होती है। दोस्तों, आचार्य Chanakya तीसरी चीज बताते हैं, यदि व्यक्ति को अपने कमाए हुए धन पर संतोष है तो वो सुखी जीवन व्यतीत करेगा। वो कहते हैं कि संतोष से ही सुख की प्राप्ति हो सकती है। दोस्तों, Chanakya के अनुसार अपने जमा धन पर संतोष करने वाला इंसान जीवन में स्वर्ग समान सुख की प्राप्ति करता है। उनके अनुसार जिसके दिल में संतोष नहीं होता वो सब कुछ मिल जाने के बाद भी हमेशा ही दुखी रहता है।
दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें। मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही motivational, inspiring, life changing video के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस।